जब बात ड्रक्स और युवापीडी की हो रही है तो मैं आपको मद्य प्रदेश के इंस्पाइरिंग जर्नी के बारे में भी बताना चाहता हूँ यह inspiring journey है मीनी ब्राजिल की आप सोच रहे होंगे कि मद्यप्रदेश में मीनी ब्राजिल कहां से आ गया यही तुट्पिष्ट है MPK शडर में एक गाउं है विचारपूर विचारपूर को मीनी ब्राजिल कहा जाता है मीनी ब्राजिल इसलिए क्योंकि यह गाउं आज फुटब हपते पहले मैं शर्डोर गया था तो मेरी मुलाकात वहां ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाडियों से हुई थी मुझे लगा कि इस बारे में हमारे देश वाज़ों को और खास कर युवा साथियों को जुरूर जानना चाहिए साथियों विचारपूर गाउं के मीनी ब् नाम था नसे की गिर्ट में था इस माहोल का सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को हो रहा था एक पूरवर नेशनल प्लेयर और कोच रईस एहमत ने इन युवाओं की प्रतिभा को पहचाना रईस जी के पास संसाधन जाता नहीं थे लेकिन उन्होंने पूरी ल के भीतर ही यहां फुटबॉल इतनी पॉपिलर हो गई कि विचारपूर गाओं की पहचान ही फुटबॉल से होने लगी अब यहां फुटबॉल क्रांती नाम से एक प्रोग्रेम भी चल रहा है इस प्रोग्राम के तहत निवाओं को इस खेल से जोड़ा जाता है और उन्हे ट्रेनी दी जाती है ये प्रोग्राम इतना सफल हुआ है कि विचार पूर से नेशनल और स्टेट लेवल के 40 से ज़्यादा खिलाडी निकले हैं ये फुटबल करांती अब धीरे धीरे पूरेक शेत्र में फेल रही है सहडोल और उसके आसपास के काफी बड़े इलाके में 1200 से ज़्यादा फुटबल कलब बन चुके हैं यहां से बड़ी संख्या में ऐसे खिलाडी निकल रहे हैं जो नेशनल लेवल पर खेल रहे हैं फुटबल के कई बड़े पुर्व खिलाडी और कोच आज यहां युवाओं को ट्रेनी दे रहे हैं आप सोचिए एक आदिवासी इलाका जो अवैद सराब के लिए जाना जाता था नशे के लिए बननाम था वो अब देश की फुटबल नरसरी बन गया है इसलिए तो कहते हैं जहां चाह वहां रा하 हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है जरुरत है तो उन्हें तलाशने की और तराशने की इसके बाद यही युवाओं देश का नाम रोशन भी करते हैं और देश की विकास को दिशा भी देते हैं झाल झाल झाल